हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? प्यारे बच्चों, आज हम करेंगे आपकी class 8 की English की Worksheet-15। तो आज हम बच्चों डिक्शनरी के हिसाब से वर्ड्स को कैसे सेट करते हैं वो सीखेंगे। यहाँ पर बच्चों कुछ वर्ड्स दे रखे हैं, आपको इनको डिक्शनरी ऑर्डर में अरेंज करना है। <laughs> कैसे अरेंज करना है बच्चों, देखो ए बी सी डी आपको जेड तक आता है ना, E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z, ये होते हैं बच्चों डिक्शनरी ऑर्डर। आपको सबसे पहले तो ये सर्च करना है कि हमें स्पेलिंग कहाँ से स्टार्ट करके दी हुई है, ए से दी हुई है ना, तो पहले हम वो लेटर लेंगे जिसमें ए आएगा, ठीक है। उसके बाद आपको देखो सारे ही ए से शुरू हो रहे हैं, लेकिन आपको क्या करना है, उसका नेक्स्ट वर्ड देखना है, वो डिक्शनरी के हिसाब से कौन सा पहले आ रहा है। तो बच्चों देखो ए के बाद यहाँ पर पी बहुत लेट आता है, एन भी लेट आता है, आर भी लेट आता है, लेकिन सी पहले आता है, सेकंड लेटर में सी पहले आएगा। ये चीज आपको हर लेटर को देखना है, ठीक है। तो यहाँ पर, अ, जो एक्सेप्ट है वो पहले आ जाएगा। अब सेकंड नंबर कौन सा आएगा, तो आपको बोल देखना है, पी आता है बच्चों बाद में, एन आएगा पहले, तो आपको यहाँ पर एन वाला लेटर देखना है, ये आ गया एन वाला, ये सेकंड नंबर पर आ जाएगा। और ये फिर देखो इसमें भी एन वाले दो है, एनिमल और एंट। तो देखो टी बाद में आता है, आई थर्ड लेटर पहले आ जाता है। आपको first letter, second letter, third letter, fourth, जितने दे रखे सबको गौर से देखना है कि टी पे ए एन तो दोनों में आ गया बच्चों, लेकिन अब आप कैसे करोगे कि कौन से वाला एंट पहले आएगा या एनिमल पहले आएगा, तो आपको इसका थर्ड लेटर भी देखना है। ये तो टी है, ये आई है, अब I T से पहले आता है, आई है जो टी से पहले आ जाता है, तो जो लेटर पहले आएगा हम उसको लेंगे। अब हम एंट नहीं लेंगे, हम लेंगे एनिमल, सेकंड नंबर पर एनिमल, फिर हम एंट लिख देंगे। फिर बच्चों पी वा पी पहले आता है, आर बाद में आता है, नहीं ठीक है। अब आपको एप्पल यहाँ लिखना है और अरेंज बाद में लिखना है। आपको सारे ही वर्ड बच्चों ऐसे देखते जाना है। अब इसमें सी में सी ए, देखो यहाँ पर तीन में सी ए पहले आ रहा है, तो आप कैसे करोगे, पहले कौन सा आ रहा है, तो बच्चों पहले आपको फर्स्ट लेटर तो सी आ रहा है, सबका सी आएगा, ठीक है। सेकंड लेटर देखना है, ये भी ए है, ये भी ए, ये भी ए और ये भी ए है। अब दोनों में आप चारों में कैसे फाइनल करोगे कि फर्स्ट नंबर पर कौन सा आएगा? अब आपको थर्ड लेटर देखना है सी का कि कौन सा पहले आता है। टी पहले आता है, ये भी टी बाद में आएगा, और के एम, एम से पहले के आ जाता है, ठीक है, तो आप केक लिखोगे, फिर कैमरा लिख दोगे। तो इस तरह से बच्चों आपको सेट करते जाना है। फिर आएगा बच्चों कैट, फिर कैटल आ जाएगा, फिर लास्ट में कॉटन आएगा, क्योंकि ए पहले आता है, ओ बाद में आता है। आपको हर लेटर को डिक्शनरी के हिसाब से चेक करना है। अब बच्चों जो थर्ड था डियर, फिर आएगा बच्चों यहाँ पर देखो ये है थर्ड में है dog, donkey, deer, dinner, door. तो सबसे पहले डियर आ जाएगा, फिर डिनर आएगा, फिर डॉग, फिर डंकी और फिर डोर आएगा। ये बच्चों आपको हर लेटर को ध्यान से देना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ अगर मैं एक एक लेटर बताऊंगी तो आपको बहुत टाइम लग जाएगा, वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो बच्चों मैंने स्टार्टिंग में आपको एक डिटेल में बता दिया है। फोर्थ में बच्चों पहले ये पेयर आएगा, ठीक है, फिर पैरेट आएगा, फिर पार्टी आएगा, फिर प्लांट और फिर पर्स आएगा। और फिफ्थ में सीट आएगा, फिर सर्च, फिर सीजन, फिर सीन और सेंड। नेक्स्ट बच्चों आपको make a list of week days in dictionary order. तो आप संडे मंडे आते ही हैं आपको। अब आपको क्या करना है, आप सोचोगे संडे पहले आएगा, मंडे बाद में, ट्यूसडे, फिर वेडनेसडे, फिर थर्सडे, फिर फ्राइडे, फिर सैटरडे। लेकिन यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको डिक्शनरी ऑर्डर में लिखनी है, लेटर देखना है। सबसे पहले आ जाता है बच्चों फ्राइडे। फ्राइडे कैसे आएगा, क्योंकि जो एफ लेटर है वो सबसे पहले आएगा जो डेज में, तो पहले आएगा फ्राइडे, उसके बाद आ जाएगा मंडे, फिर थर्ड नंबर पर आएगा बच्चों सैटरडे और फोर्थ पे आएगा संडे। आपको हर लेटर को देखना है। अब देखो संडे और एस, एस से शुरू हो रहे सैटरडे और ये, तो आप देखो कि एस ए पहले आएगा, एस यू बाद में आता है। तो ये फिफ्थ पे आ जाएगा थर्सडे, सिक्स्थ पे आएगा ट्यूसडे और सेवन्थ पे आएगा वेडनेसडे। अगर आपको ऊपर से नीचे लिखने हैं तो सबसे पहले फ्राइडे, फिर मंडे लिखोगे, फिर सैटरडे लिखोगे, फिर संडे, और संडे के बाद नीचे लिखोगे थर्सडे और ट्यूसडे और वेडनेसडे। ठीक है, आपको इस तरह से लिखने हैं। नंबर मैंने आपको लगा दिए। तो इस तरह बच्चों आपको डिक्शनरी अगर आपके नहीं है तो आप डिक्शनरी लेकर भी आप ये चीज़ देख सकते हो, बहुत इजी है। अगर एक बार आपको समझ में आ गया तो आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर फिर भी प्रॉब्लम आती है हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं और अपनी प्रॉब्लम को सोल्व करवा सकते हैं। बच्चों आपकी जो मैथ और हिंदी की वर्कशीट आई है उन पर भी बच्चों वीडियो बन रहे हैं, वन बाय वन आपको मिलते रहेंगे। बस आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि जैसे ही हमारा नेक्स्ट वीडियो आए आप तक जल्द ही पहुंच जाए। Thank you. <laughs>